हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अरविंद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल rvind SangaM। दोस्तों आज इस वीडियो में आप देखेंगे कि किस तरह से खतौनी की नकल को निकाला जाता है। दोस्तों जो खेत की नकल होती है उसे खतौनी की नकल के नाम से जानते हैं। दोस्तों अगर आप अभी तक खतौनी की नकल निकलवाने के लिए आप अपने तहसील पर या फिर सीएससी सेंटर पर जाते थे तो दोस्तों अब आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आज इस वीडियो में आपको खतौनी की नकल निकाल कर वो भी मोबाइल के माध्यम से दिखाने वाला हूं। दोस्तों आप घर बैठे ही बड़ी आसानी के साथ में अपने खेत की नकल को निकाल पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज मैं जो इस खतौनी की नकल को निकालने वाला हूं दोस्तों ये उत्तर प्रदेश की खतौनी की नकल है। दोस्तों अगर आप किसी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप कमेंट्स बॉक्स में हमें बताइएगा, मैं उसका लिंक आपको जरूर से प्रोवाइड करूंगा और उस पर भी एक नया वीडियो बनाऊंगा जिससे कि आपको भी हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों आज मैं जो बताने वाला हूं वो उत्तर प्रदेश का है। तो दोस्तों अगर आपको खतौनी की नकल निकालना है दोस्तों सबसे पहले तो आपको इस पेज पर विजिट करना होगा। दोस्तों इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां पर जा करके इस साइट पर डायरेक्टली विजिट कर पाएंगे। दोस्तों जैसे ही आप इस साइट पर आएंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको उसका यूजर इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं भूलेख उत्तर प्रदेश लिखा हुआ है ऊपर ही, आप यहाँ पर देख पाएंगे। और उसी के साथ में नीचे यहाँ पर लिखा गया जनपद चुने, दूसरा है तहसील चुने, तीसरा है ग्राम चुने और चौथा है ग्राम का पहला अक्षर चुने। दोस्तों यहाँ पर बड़े आसानी के साथ में अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे, अपने जिला को। दोस्तों जैसा कि मैं सुल्तानपुर जिले से हूँ तो मैं यहाँ पर सुल्तानपुर को सिलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे मैं सुल्तानपुर वाले ऑप्शन पर मैं टिक करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक यहाँ पर तहसील चुने। हमारे डिस्ट्रिक्ट में जितने भी तहसील होंगे वो सभी की लिस्ट हमारे सामने आ जाएगी। दोस्तों जैसा मेरा जो तहसील है वो बल्दीराय है, मैं बल्दीराय को सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद में नीचे यहाँ पर आप देखेंगे उसके साइड में है ग्राम चुने। तो सबसे पहले तो यहाँ पर ग्राम चुनना है। दोस्तों आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि जैसे कि कुछ लोगों का क्या होता है दोस्तों, जो ग्राम होता है, जो गांव होता है, वो रहते किसी और गांव में है और उनका जो खेत है दूसरे गांव में है। दोस्तों आपको वहाँ पर जो गांव चुनना है वो अपने खेत का जो गांव है, आपका जो खेत है वो किस गांव में है, उस गांव को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। और दोस्तों और एक बात मैं आपको और बताता हूँ, जो तहसील है उसी, उसको भी उसी के हिसाब से आपको सिलेक्ट करना है। जो आपका जो खेत है जिस गांव में लगता है उसका वहाँ का जो भी जो तहसील होगा उसी तहसील को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा और उसके साथ में आपको यहाँ पर गांव को सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैं अपने गांव को सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप अपने गांव को वहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे दोस्तों सारा कुछ यहाँ पर फिल हो जाएगा। उसके बाद में आप यहाँ पर देखेंगे खसरा गाटा संख्या द्वारा खोजे और दूसरा है खाता संख्या द्वारा खोजे और तीसरा है खातेदार के नाम द्वारा खोजे। दोस्तों आपको यहाँ पर तीन स्टेप मिल जाते हैं। अगर आप खसरा संख्या गाटा संख्या दोनों सेम ही है, अगर आप इनमें से दोनों में से कुछ भी आपके पास तो यहाँ पर आप टिक करेंगे इस प्रकार से और यहाँ पर फिल करेंगे खसरा संख्या या फिर गाटा संख्या। और दूसरा है यहाँ पर खाता संख्या द्वारा खोजें। दोस्तों अगर आपको अपना जो खेत का जो खाता संख्या अगर वो पता है तो आप बड़े ही आसानी से आप में यहाँ पर खाता नंबर फिल करेंगे और उसके बाद में उसको चेक कर पाएंगे। और तीसरा है खाते, खातेदार के नाम द्वारा खोजें। तो अधिकतर क्या होता है दोस्तों, लोगों को खसरा संख्या, गाटा संख्या या फिर अपने खाता संख्या कुछ इस प्रकार से पता नहीं होता है। दोस्तों बड़ी आसानी के साथ में वो खातेदार के नाम से द्वारा जो है उसको खोज सकते हैं। तो यहाँ पर मैं खातेदार के नाम से खोजने वाला हूँ, तो इस पर मैं टिक कर देता हूँ और उसके साथ में यहाँ पर नाम के कुछ अक्षर भरे। दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ पर नाम फिल करना है। तो नाम फिल करने के लिए आपको नीचे यहाँ पर दिया गया है अक्षर चुनने के बाद मात्रा लगाएं। दोस्तों इनमें से जो आपको दिया गया है इसी से आपको नाम को फिल करना है। दोस्तों जैसे मेरा जो मेरे दादाजी हैं उनका जो भी नाम है मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर देता हूँ और उसके बाद में मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर नाम को सिलेक्ट किया, अब उसके बाद में सिंपली क्या करना है, यहाँ पर खोजे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप खोजे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जितना भी नाम या यूँ कहें जितना भी खेत होगा उस नाम से वो सभी लिस्ट आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। दोस्तों आपको यहाँ पर चेक करना है कि जिसका जो आप चेक कर रहे हैं नाम, उनके पिताजी का क्या नाम है। तो दोस्तों नाम तो एक हो सकता है लेकिन पिताजी का नाम अधिकतर सेम नहीं हो सकता है, तो आपको यहाँ पर चेक करना है। तो जो भी उनके पिताजी का नाम होगा उसको आपको इस प्रकार से टिक करना है। जो यहाँ पर गोला दिया गया है इस पर आपको टिक करना है और जैसे ही आप टिक करेंगे तो आपको यहाँ पर उद्धरण देखे का एक ऑप्शन यहाँ पर आपको ग्रीन टिक हाईलाइट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैप्चा फिल करने का ऑप्शन आ जाता है। दोस्तों यहाँ पर सिंपली कैप्चा आपको फिल करना है। कैप्चा जैसा भी लिखा हुआ है, कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर जैसा भी लिखा गया है उस प्रकार से आपको यहाँ पर फिल कर देना है। और सिंपली आपको यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन दिया गया है तो आपको सिंपली कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं खाता के विवरण अप्रमाणित प्रतिलिपि यहाँ पर लिखा गया है। उसके बाद में ग्राम का नाम, जो भी आपका खेत है जिस गांव में लगता होगा उसका नाम यहाँ पर दिखाई देगा और वहाँ का जो परगना है वो पर किस परगना के अंतर्गत आता है वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके साथ में तहसील क्या है, जनपद क्या है, फसली का वर्ष जो है यहाँ पर चौदह सौ उनतीस से चौदह सौ चौंतीस हो चुका है, एक जुलाई 2021 से 30 जून 2027 तक। या दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि जो फसली वर्ष है वो हर पाँच साल में चेंज किया जाता है। और उसी के साथ में आप देखेंगे यहाँ पर खातेदार का जो भी नाम होगा यहाँ पर और गांव वगैरह जो भी होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और यहाँ पर खसरा संख्या आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और उसी के साथ में यहाँ पर अगर आदेश में टिप्पणी में कुछ भी छेड़छाड़ किया रहेगा या खेत में किसी और के नाम पर अगर दर्ज किया रहेगा या उसमें किसी का नाम वगैरह संशोधन किया रहेगा तो आपको यहाँ पर आदेश और टिप्पणी में दिखाई देगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा आदेश और टिप्पणी में कुछ भी नहीं है, जो खेत है सिंपली यहाँ पर जो भी जिसका नाम है वहाँ पर दर्ज है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप जो है khatauni ki nakal को निकाल सकते हैं और उसके साथ में आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर प्रिंटर हो तो आप प्रिंटर की मदद से बड़ी आसानी के साथ में इसको प्रिंट भी कर सकते हैं।
दोस्तों मैंने आपको पूरा लाइव करके दिखा दिया कि किस तरह से आप जो है अपने khet ki nakal को निकाल पाएंगे। दोस्तों आपको कहीं पर सीएससी सेंटर या फिर आपको तहसील जाने की ज़रूरत नहीं होती है। दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए या किसी प्रकार का सुझाव या सवाल है तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार विजिट करो या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा, ताकि इसी प्रकार की जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो और नया कंटेंट लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचता रहे। दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं इसी प्रकार की हेल्पफुल नॉलेजफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।